कथास से जो सबसे पहला पाथ हम सीखते हैं वो है सब के मतों का सम्मान हमने ये कहानी अपने तरीके से सुनाई क्योंकि हमें अपने ही तरीके से सुनानी चाहिए थी जब महर्शु वाल्मी कि ये कथा लिखते हैं 66,000 वर्ष पहले तो उनका अपना तरीका है उसके बाद हजारों वर्षों बाद बाबा तुलसीदास के हाथों में लेखनी आई बाबा तुलसीदास ने उस कथा को अपने तरीके से उसको पहले तो अपने अंदर आत्मसाथ किया और फिर अपने तरीके से सुनाई वो कहानी उन्होंने वार्शिवालमी की तरह नहीं सुनाई फिर हमने देखा आदरनेश्य रामानन सागर की रामायड बहुत भवे बहुत ही अद्भुत रामायड वो हमें देखने को मिली जब ओमराउत ने ये फिल्म बनाई और मैं इस फिल्म से जुड़ा तो हमारे पास भी अपना एक तरीका था बात कहने का तो हम उस तरीके से बात कहना चाह रहे थे हमारे साथ जो सबसे बड़ी चीज थी वो थी संप्रेशलिय था क्योंकि हम ये तो जानते थे कि ये देश राम के मूलियों पे यहां किसी को राम बताने की जरूरत नहीं है, सब राम जानते हैं, लेकिन दुरभागी यह है, कि जो नई पीड़ी है, यह नए बच्चे कैप्टन अमेरिका और थौर और मार्वल और डीसी के यूनिवर्स में पल बढ़ रहे हैं, यह राम की कताएं नहीं सुनते, और अगर यह राम की कहानी जो इतने बड़े नायक हैं, उनसे बड़ा नायक क्या कोई हो सकता है, क्या कलपना भी कर सकते हैं आप उससे बड़ा नायक आनी की, वो नायक लोगों तक पहुँचे, यह जाने कि सिर्फ सुपरमैन हवा में नहीं उड़ता था, हमारे बजरंग बली उसस बहुत पहले उड़ते थे, सौ योजन का समुद्र पार कर जाते थे, हमारे बजरंग बली सिर्फ हलक ऐसा नहीं था कि जो बड़ी-बड़ी चीज़े मारे और मुका और पहाल तूट जाएं, हमारे बजरंग बली द्रोणागीरी परवत उठा के उड़ जाते थे, यह सब ह विरोध कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं, आपने सिनमेटिक लिवर्टी के नाम पे, जो डायलोग्स के जो इतरास कर रहे हैं, वो आपने उसको इंप्रूव नहीं किया, उसके साथ छिरचार कर दी। पर अपनी फिल्म में किया हो, हम पहले दिन से सुन रहे हैं, वादा किया, हमने सुना, आपने देखा, टीजर आपने देखा था, और टीजर के बाद जब पहला ट्रेलर आया, पहला ट्रेलर पर तो हम सब ने देखा था कि डायलोग्स पर आर्टिकल लिखे गए बड़े- प्रेलर पर बड़े-बड़े न्यूस चली, जब वो भगवान श्री राम बोलते हैं कि हम अपने जन्म से नहीं करम से छोटे अबड़े होते हैं, जब भगवान श्री राम कहते हैं कि आज मेरे लिए मत लड़ना, उस दिन के लिए लड़ना, जब हजारों साल बाद तुम मारा नाम पढ़कर सम्मान से सरजोग जाएंगे मर्यादा के लिए लड़ना लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गालद वहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज ये सब डायलोग इसी फिल्म के हैं मैं कहीं बाहर से नहीं बोल रहा हूँ जब मा सीता अशोक वाटिका मे हैं और रावण उनके उपर लगातार दबाव बना रहा है कि तुम इस यातना भरे जीवन से मुक्त होने के लिए सोने के लंका में चलो मेरी पत्नी बन जाओ मेरी रानी बन जाओ और वहां मा सीता कहती है उसकी आँखों में आखिन डाल के कि रावण तेरी लंका में अभी इतना सोना नहीं है कि जानकी का प्रेम खरीद सके यह सब इसी फिल्म का हिस्सा है यह सब इसी फिल्म के समवाद है तो इन समवादों पर अगर आपने तालिया बजाई अगर आपको लगा कि मनोज मुंतशिर के लेखनी से नेकले यह समवाद आपके राम के चरित्र को और आपकी मा सीता के सतीत्व को सही तरीके से प्रतिपादेत कर रहे हैं, सही तरीके से प्रिजेंट कर रहे हैं, तो पहले तो इतनी के लिए मेरी प्रशनसा होनी चाहिए, कि मैंने बहुत अच्छा किया, फिर जहां आपको ये लगता है, कि नहीं भाई, बजरंग बली के पांच समवादों पर पूरी कहानी है 4.5-4.000 लाइने मैंने गिनी तो नहीं है पर लगभग इतनी लाइनों के समवाद पिक्चर में है उसमें से अगर 5 पर एतराज है आपको तो ये 5 का एतराज मैं शिरोधारी करता हूँ मैं इतने हैंकार में नहीं हूँ मैं ब्रह्मा नहीं हूँ कि मैंने कलम उठाई लेखनी से जो लिख दिया वही विधी हो गई अरे बिलकुल नहीं मैं राम तत्तो को समझने का प्रयास कर रहा हूँ मैं बजरंग बली को समझने का प्रयास कर रहा हूँ मुझे ऐसे दिखे, मुझे लगा बड़ी चंचलता थी उनके अंदर, मुझे लगा वो राम नहीं थे वो बजरंग बली थे, राम भग थे तो वो हूमर लेके आते हैं राम कथा में, वो उसको बहुत रोशक बनाते हैं, उनके अंदर परवतों जैसा बल है, उनके अंदर हजारों अश्वों का वेग है, बल बुधि फिद्या के देवता है, ऐसा नहीं कि उनकी कोई बुधि कम है लेकिन इसके भावजूद जब बातें करते हैं, बड़ी सरलता से बात करते हैं बड़े सहस्ता से बात करते हैं बड़ी निश्चलता से बात करते हैं, बालक सो भाव है उनका जब आप रामानन सागर जी की भी रामायड देखें तो जब वो खड़े हुए है रावण के दरबार में और उनसे पूछता है रावण की तूने ये उत्पात क्यों मचाया, पूरी मेरी वाटिका उजड़ दी है शोक वाटिका, तो कहते हैं नहीं मुझे तो भूख लगी थी और मैं सो योजन का समुद्र पार करके आया था, भूख लगी थी, मुझे फल दीखें मैंने खा लिये और फल खाने में टूट टाट गया उनकी जन्वावना का आधर करते हैं, आपकी कंपनी जो प्रडूसर है, टीसरी जो नों भी एक बयान जा रही है, शायद आप कुछ बदलाव करने वाले हैं, कुछ बदल रहा हूं, हन्रिट परसंट, यह नहीं कि अधा धूरा, मैं अपने समवादों के पक्ष में अंगिनत तर्क दे सकता हूं, लेकिन मेरे तर्क देने से आपकी पीला कम नहीं होगी, अगर आपको कुछ दुखा है, अगर आप आहत हुए हैं, आपका आहत होना मेरे लिए बड़ी बात है, मेरा एहंकार एक लेखक के तौर पे कि मैंने तो भाई लिग दिया, यह बहुत छोटी बाते हैं, इन छोटी बातों में मैं नहीं फंसता, मैं समझता हूं, फिल्म लोगों के लिए बनाई जाती है, लोगों को पसंद आई, तो अच्छी बात है, और अगर लोगों को कुछ अंश, कुछ पार्ट नहीं पसंद आया, तो हमारा करतव यह है कि हम उसमें परिवर्तन कर पाएं तो करें, कभी-कभी समझो नहीं होता, लेकिन मैं इस बात को, यह बहुत अच्छी बात है कि मेरे डिरेक्टर ओम राउत, मेरे प्रोडूजर श्रीभोशन कुमार, यह एक लोगिस्टिकल नाइट्मेर है, कि जो पिक्शर लगभग 10,000 थेटर होने के बाद अगले 2-3 दिनों में यह डायलॉक्स थेटर में होंगे